दोस्तों, इस वीडियो में हम हरियाणा के फरवरी 2022 के कंप्लीट मंथ के करंट अफेयर्स करेंगे। तो स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sandeep Dhayal education में। दोस्तों, हमने जो है इस फरवरी 2022 करंट अफेयर्स की pdf बना रखी है हरियाणा की। इसके अलावा जो जनवरी फरवरी की भी बना रखी है और 2021 कंप्लीट ईयर की pdf फाइल भी हमने बना रखी है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इन pdf के अंदर हमने इस तरह से ये क्वेश्चंस डाले हुए हैं। ये क्वेश्चंस पूरी डिटेल, डिटेल के साथ में जो है pdf में दिए हुए हैं। और इसी की तरह जो है हमने इंडिया करंट अफेयर्स भी जो है बना रखी है, सिंगल मंथ फरवरी 2022 की, टू मंथ की है जनवरी फरवरी 2022 और पिछले साल 2021 कंप्लीट ईयर की भी है। तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि हमने इस तरह से ये क्वेश्चंस इसमें डाल रखे हैं जो कि पूरी डिटेल्स के साथ में हैं। तो दोस्तों, ये जो हम आपको pdf प्रोवाइड करवा रहे हैं, इनसे क्वेश्चंस आए हुए भी हैं। तो इन pdf का लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अगर आप वहां से बाय करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन जरूर देख लीजिए, वहां पर जो है इन pdf का लिंक है, वहां से आप जो इनको ले सकते हैं। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। कितने वैज्ञानिकों को हरियाणा विज्ञान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है ग्यारह को, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो दोस्तों 28 फरवरी 2022 को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के अवसर पर जो है हरियाणा के राजभवन में साइंस एवं टेक्नोलॉजी विभाग की तरफ से हरियाणा विज्ञान रत्न और हरियाणा युवा विज्ञान रत्न पुरस्कार जो है वो वितरित किए गए थे। तो ये जो है अलग अलग वर्ष के लिए जो है अलग अलग दिए गए थे, जैसे कि 2019, 2020, 2021 के लिए। तो इसमें जो है हरियाणा विज्ञान रत्न पुरस्कार है, इसमें जो है चार लाख रुपए की जो है इनामी राशि होती है और हरियाणा युवा विज्ञान रत्न पुरस्कार में एक लाख रुपए की इनामी राशि होती है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस गांव में टी फिफ्टी फाइव टैंक स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है बापोड़ा में, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो बापोड़ा जो है वो भिवानी जिले का गांव है और यहाँ पर जो है केंद्रीय सड़क एवं परिवहन राज्य मंत्री जनरल वी के सिंह और सांसद धर्मवीर सिंह ने जो है बापोड़ा गांव के मुख्य द्वार के पास स्थापित किए गए टी ट्वेंटी टैंक का अनावरण किया है। तो इस टैंक की दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे में जो लड़ाई हुई थी भारत पाकिस्तान, उसमें भारत को विजय दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। नेक्स्ट है, पहलवान रवि दहिया ने यासर डोगू रैंकिंग सीरीज में कौन सा पदक जीता है? तो इसमें इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, तो ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो सोनीपत के रहने वाले हैं रवि दहिया, इन्होंने इकसठ किलोग्राम भार वर्ग में जो है ये पदक अपने नाम किया है और इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक भी जीता था। नेक्स्ट है, बेस्ट विज्ञान कहानी के लिए किसे अवसर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है डॉक्टर प्रभजोत कौर को, ऑप्शन डी इसका आंसर है।
नेक्स्ट, प्राची लोहान ने एशियन कैडेट फेंसिंग प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? तो इसमें प्राची लोहान ने स्वर्ण पदक, सॉरी इसमें रजत पदक इन्होंने जीता था, तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो प्राची लोहान जो वो जींद जिले के रहने वाली है और जींद के ये जो है गांव राजपुरा भेंड की मूल रूप से रहने वाली है। नेक्स्ट, हरियाणा के किस जिले में प्रदेश स्तरीय पशु मेला आयोजित किया गया? तो ये किया गया है भिवानी में। तो भिवानी में जो है 25 से लेकर 27 फरवरी तक ये मेला आयोजित किया गया था और हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने इस मेले का उद्घाटन किया था। तो दोस्तों हरियाणा के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री जेपी दलाल हैं, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट, हरियाणा के कितने शहरों के राशन डिपुओं में माइक्रो एटीएम मशीन का पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है पाँच में, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो ये पाँच जो है आपके गुड़गांव, फरीदाबाद, हिसार, करनाल और पंचकुला है। नेक्स्ट, हरियाणा में कितने बेड से अधिक क्षमता वाले नागरिक अस्पतालों में कैटरिंग सेवा शुरू की जा रही है? तो ये है सौ। तो हरियाणा के सौ बिस्तर से अधिक क्षमता वाले इकतीस नागरिक अस्पतालों में जो है कैटरिंग की सेवा जो है दी जाएगी। नेक्स्ट, हरियाणा के किस जिले के लघु सचिवालय में गूगल ऑफिस की तर्ज पर विशेष कक्ष बनाया गया है? तो ये बनाया गया है हिसार जिले के लघु सचिवालय में, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो इस कक्ष में वह जो जो महिलाएं हैं वो अपने नवजात बच्चों को दूध पिला सकती हैं, यहाँ पर आराम कर सकती हैं और बच्चों के साथ समय भी बिता सकती हैं। नेक्स्ट, हरियाणा के मुख्यमंत्री ने कितने साहित्यकारों को हाल ही में सम्मानित किया है? तो ये है एक सौ अड़तीस, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो इसमें जो है मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने संस्कृत, हिंदी, पंजाबी और उर्दू भाषा के एक सौ अड़तीस साहित्यकारों को सम्मानित किया है। तो दोस्तों ये सम्मान जो है हरियाणा संस्कृत अकादमी, हरियाणा ग्रंथ अकादमी, हरियाणा पंजाबी साहित्य अकादमी और हरियाणा उर्दू अकादमी के द्वारा दिए गए हैं। तो दोस्तों ये जितनी भी ये अकादमियाँ हैं इनके अध्यक्ष जो है वो मुख्यमंत्री होते हैं, ये आप याद रखिएगा। क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट है, संस्कृत शिक्षक सुशील शास्त्री को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इन्हें किया गया है बाण भट्ट पुरस्कार से, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो सुशील शास्त्री जो है वो हिसार जिले के रहने वाले हैं। नेक्स्ट, किस हरियाणवी साहित्यकार के पैतृक गांव गुड़ियानी में एक सरकारी ई लाइब्रेरी बनाई जाएगी? तो ये बनाई जाएगी बाबू बाल मुकुंद गुप्त के गांव में, तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो बाबू बाल मुकुंद गुप्त का पैतृक गांव है वो है रेवाड़ी के गुड़ियानी में। नेक्स्ट, हरियाणा का पहला ऐसा गांव कौन सा बनने जा रहा है जहां ग्रामीण सेक्टर विकसित किए जाएंगे? तो ये है इसराना, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो इसराना जो है वो पानीपत में है। तो पानीपत जिले के गांव इसराना में जननायक ताऊ देवीलाल मॉडल कॉलोनी विकसित करने के लिए ज़मीन जो है वो अधिग्रहण की जा रही है।
नेक्स्ट है, हरियाणा में कब तक हर घर नल से जल उपलब्ध करवाने का लक्ष्य रखा गया है? तो ये है दिसंबर 2022, तो ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो ये जो हर घर नल से जल की योजना थी ये 15 अगस्त 2019 को शुरू की गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। नेक्स्ट है, हरियाणा में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम को बढ़ावा देने के लिए किस अनूठी पहल को शुरू किया गया है? तो ये किया गया है पद्मा नाम से है, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो हरियाणा सरकार ने जो है प्रदेश में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग को बढ़ावा देने के लिए एक अनूठी पहल शुरू की है पद्मा। तो पद्मा की फुल फॉर्म है programme to accelerate development for MSME advancement, ये इसकी फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है, हरियाणा में कमर्शियल ड्राइवरों की ट्रेनिंग के लिए कौन सा सेंटर खोला जाएगा? तो दोस्तों इसमें सेंटर ऑफ एक्सीलेंस खोला जाएगा, तो ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो दोस्तों जो हम आपको ये क्वेश्चंस pdf में करवा, इसमें आपकी वीडियो में करवा रहे हैं, ये सभी क्वेश्चंस हमने pdf में डाल रखे हैं। इसके अलावा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी जो है वो pdf के अंदर है और ये क्वेश्चंस इनकी पूरी डिस्क्रिप्शन यानी कि पूरी डिटेल के साथ में ये pdf में हमने डाले हुए हैं। तो आप एक बार जो है वो pdf ज़रूर लेके देखिए, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस लिंक पर जाकर उसको बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा में शराब पीने की उम्र 25 से घटाकर अब कितने साल की कर दी गई है? तो ये की गई है 21 साल, तो ऑप्शन है सी इसका आंसर है। नेक्स्ट है, किस ऐप के माध्यम से ज़रूरतमंद लोग अब घर बैठे डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं? तो ये है दोस्तों e Sanjeevani app, option D answer है इसका। तो इसके लिए जो है ई संजीवनी ऐप को मोबाइल पर इंस्टॉल करके रजिस्ट्रेशन करना होगा और ऐप में आए हुए ऑप्शन के हिसाब से जो है उसमें आप प्रक्रिया पूरी करके जो है आप डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं। नेक्स्ट है, PMJAY से प्रमाणित कितने अस्पताल हरियाणा में फरवरी 2022 तक कार्यरत हैं? तो ये है दोस्तों छियानवे, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो अब तक देश में जो कुल 246 अस्पताल है इसके तहत प्रमाणित है, जिनमें से छियानवे हरियाणा के हैं। नेक्स्ट है, international academy of physical science का उपाध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है प्रोफेसर टंकेश्वर कुमार को, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो प्रोफेसर टंकेश्वर कुमार जो है वो इस समय हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय महेंद्रगढ़ के कुलपति हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस हरियाणा में किस योजना के तहत बेटी के जन्म पर इक्कीस हज़ार रुपये की राशि दी जाती है? तो ये है दोस्तों आपकी बेटी हमारी बेटी योजना के तहत, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो हरियाणा में जो आपकी बेटी हमारी बेटी योजना के तहत 22 जनवरी 2015 को या उसके बाद जन्मी अनुसूचित जाति तथा बीपीएल परिवारों की पहली बेटी के जन्म पर इक्कीस हज़ार रुपये और सभी वर्गों की दूसरी व तीसरी बेटी पर इक्कीस हज़ार रुपये की राशि दी जाती है।
नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने कितने खिलाड़ियों को भीम अवार्ड के लिए चुना है? तो ये है इकतालीस को, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो ये जो है 2017 से लेकर 2021 तक के भीम अवार्ड यानी चार साल के भीम अवार्ड अब दिए गए हैं। तो भीम अवार्ड में जो है पाँच लाख रुपए का नगद इनाम दिया जाता है दोस्तों, और हर महीने जो है सरकार पाँच हज़ार रुपये इसमें मानदेय भी देती है। तो भीम अवार्ड को हरियाणा सरकार के द्वारा उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में शुरू किया गया था और भीम अवार्ड हरियाणा का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट, हरियाणा के किस ज़िले से दिल्ली के लिए एक सुपरफास्ट ट्रेन चलाई जाएगी? तो ये है हिसार से लेकर दिल्ली के लिए। तो अभी जो है इसकी प्रोसेस शुरू की जाएगी। नेक्स्ट, मतदाताओं को जागरूक करने के लिए होने वाली प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार कितने रुपए का रखा गया है? तो ये है दो लाख रुपए का, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो ये प्रतियोगिता जो है वो शुरू की गई है और इसकी थीम रखी गई है मेरा वोट मेरा भविष्य है, एक वोट की शक्ति। नेक्स्ट, हरियाणा के किस शहर में देश का पहला ग्रीन एनर्जी उत्पादन प्लांट लगाया गया है? तो ये लगाया गया है रेवाड़ी में, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो रेवाड़ी के गांव खुर्शीद नगर में देश का पहला K two power renewal private limited का ग्रीन एनर्जी प्लांट लगाया गया है। नेक्स्ट, हरियाणा में सभी जिलों में कितने लेबर चौक पर मोबाइल कैंटीन शुरू की जाएगी? तो ये है सौ के ऊपर, तो ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो दोस्तों हरियाणा के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री इस समय ओम प्रकाश यादव है। नेक्स्ट है, आईटीआई से पास उद्यमियों को कौन सा पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो ये है उद्यमी अवार्ड से, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो हरियाणा के कौशल विकास एवं औद्योगिक प्रशिक्षण मंत्री इस समय मूलचंद शर्मा है। नेक्स्ट, हरियाणा के किस प्रदेश किस जिले में प्रदेश की बीसवीं जेल बनाई गई है? तो दोस्तों ये बनाई गई है नूंह के अंदर, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो इससे पहले जो हरियाणा में उन्नीस जेल थी, अब उनकी संख्या बढ़कर बीस जेल हो गई है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट, हरियाणा में हर ब्लॉक में कितने एकड़ में क्लस्टर बनाए जाएंगे? तो ये बनाए जाएंगे पचास एकड़ में, तो ऑप्शन डी इसका आंसर है। पद्मा स्कीम के तहत जो है ये क्लस्टर स्थापित किए जाएंगे हर एक ब्लॉक में। नेक्स्ट, किस हरियाणवी ने ओडिशा ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो ये जीता है उन्नति हुड्डा ने, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो रोहतक जिले के रहने वाले उन्नति हुड्डा और चौदह वर्षीय उन्नति हुड्डा सुपर सौ टूर्नामेंट जीतने वाली सबसे युवा भारतीय भी बन गई है।
नेक्स्ट हरियाणा सरकार ने अग्निशमन सेवा में पुरुष की हाइट कितनी तय की है? तो ये की है 170 सेंटीमीटर, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो पुरुष के लिए अग्निशमन सेवा में 170 सेंटीमीटर और महिला के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट का तय की गई है। नेक्स्ट वर्ष 2022 के लिए आजीवन साहित्य साधना सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है ज्ञान प्रकाश विवेक को, ऑप्शन बी इसका आंसर है, ज्ञान प्रकाश विवेक। इन्हें जो है 2020 के लिए साहित्य आजीवन साहित्य सम्मान के लिए चुना गया है। तो इस पुरस्कार में जो सात लाख रुपए की इनामी राशि और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। नेक्स्ट है वर्ष 2019 के लिए आजीवन साहित्य साधना सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों 19 के लिए है माधव कौशिक को, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो 2019 के लिए माधव कौशिक, 2020 के लिए जो है ज्ञान प्रकाश विवेक को। और नेक्स्ट वर्ष 2018 के लिए आजीवन साहित्य साधना सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो 2018 के लिए जो किया गया है डॉक्टर सुरेश गौतम को, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो ये इसमें जो है अठारह उन्नीस बीस के लिए सम्मान जो दिए गए हैं। नेक्स्ट सत्रह वर्ष 2017 के लिए आजीवन साहित्य साधना सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो 2017 के लिए किया गया है दोस्तों डॉक्टर कमल किशोर गोयनका को, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो इसमें आप याद रखिए सत्रह के लिए जो है डॉक्टर कमल किशोर गोयनका को आजीवन साहित्य साधना सम्मान से, वर्ष 2018 के लिए डॉक्टर सुरेश गौतम, वर्ष 2019 के लिए माधव कौशिक और वर्ष 2020 के लिए ज्ञान प्रकाश विवेक को आजीवन साहित्य साधना सम्मान से सम्मानित किया गया है, जिसकी पुरस्कार राशि सात लाख रुपए है। नेक्स्ट है फखरे हरियाणा सम्मान वर्ष 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है डॉक्टर कुमार पानीपति को, ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो जो फखरे हरियाणा सम्मान है इसमें पाँच लाख रुपए के नामी राशि और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। अब है कि फखरे हरियाणा सम्मान वर्ष 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो 2019 से, से डॉक्टर हिम्मत सिंह सिन्हा नाजिम को इससे सम्मानित किया गया है, ऑप्शन ए इसका आंसर है। नेक्स्ट है महाकवि सूरदास आजीवन साहित्य सम्मान वर्ष 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इससे किया गया है डॉक्टर सुभाष रस्तोगी को, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो दोस्तों महाकवि सूरदास आजीवन साहित्य सम्मान के तहत पाँच लाख रुपए की पुरस्कार राशि दी जाती है। नेक्स्ट महाकवि सूरदास आजीवन साहित्य सम्मान वर्ष 2019 से किन्हें सम्मानित किया गया है? तो 2019 में जो है दो जनों को सम्मानित किया गया था, जो है इसमें आपके डॉक्टर सुदर्शन रत्नाकर और चंद्रकांता, तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। नेक्स्ट महाकवि सूरदास आजीवन साहित्य सम्मान वर्ष 2018 से किन्हें सम्मानित किया गया है? तो 2018 के लिए जो है डॉक्टर संतराम देशवाल और मधुकांत को सम्मानित किया गया है, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है।
अगला क्वेश्चन है कि महाकवि सूरदास आजीवन साहित्य सम्मान वर्ष 2017 से किसे सम्मानित किया गया है? तो 17 के लिए डॉक्टर पूर्णचंद शर्मा को सम्मानित किया गया है, ऑप्शन ए इसका आंसर है। नेक्स्ट है, कोरोना कम होने पर सरकार ने हरियाणा में सभी पाबंदियां कब से ख़त्म कर दी है? तो ये किया है 17 फरवरी 2022 से, तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। नेक्स्ट है, ऑनलाइन ठगी की शिकायत करने के लिए अब कौन सा नया हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है? तो ये किया गया है 1930, तो ऑप्शन ए सी इसका आंसर है। तो इसके माध्यम से जिस व्यक्ति के साथ वित्तीय साइबर क्राइम हुआ है तो वह इस नंबर पर तुरंत शिकायत करके उन रुपए को जो है फ्रीज करवा सकता है और कुछ औपचारिकताएं पूरी करने के बाद वो रुपए जो उसे वापस मिल सकते हैं। तो ये नंबर आप याद रखिए 1930 काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, हरियाणा के किस जिले में पराली से बिजली का उत्पादन करने वाला देश का पहला ग्रीन एनर्जी प्लांट स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है रेवाड़ी में, ऑप्शन ए इसका आंसर है। नेक्स्ट, किस देश ने पानीपत नाम से सेना की एक स्पेशल यूनिट बनाने का ऐलान किया है? तो ये किया है अफगानिस्तान ने, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो अफगानिस्तान में तालिबान ने जो है पाकिस्तान पानीपत नाम से एक सेना के स्पेशल यूनिट बनाने का ऐलान किया है। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि पानीपत की तीन लड़ाइयाँ हुई थी, 1526, 1556 और 1761 में। नेक्स्ट है, खेल एवं युवा कार्यक्रम विभाग हरियाणा में कितनी खेल नर्सरी स्थापित करेगा? तो ये करेगा 1100, तो ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो इसमें जो है 600 खेल नर्सरी निजी शिक्षण संस्थान और निजी खेल संस्थानों में स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट, किस जिले का इग्नू अध्ययन केंद्र स्टूडेंट्स के लिए सॉफ्टवेयर विकसित करने वाला प्रदेश का पहला संस्थान बना है? तो ये है हिसार जिले का इग्नू केंद्र, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट, वर्ष 2022 में संत गुरु रविदास का कौन सा प्रकाशोत्सव समारोह मनाया गया? तो ये मनाया गया है 645वां, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो ये 2022 में 16 फरवरी को मनाया गया था बड़ी धूमधाम से पूरे देश में। नेक्स्ट, जनवरी 2022 में हरियाणा में महंगाई दर कितने प्रतिशत रही है? तो ये रही है 7.23%, ऑप्शन बी इसका आंसर है, जो कि देश में जो है सबसे ज़्यादा रही है और इसके बाद हरियाणा के बाद पश्चिम बंगाल दूसरे स्थान पर रहा है। नेक्स्ट है, भैंसे के आठ क्लोन तैयार करके इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज नाम कराने वाले किस संस्थान की टीम को स्वर्ण पदक दिया गया है? तो ये है दोस्तों केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान हिसार को, तो ऑप्शन बी इसका आंसर है।
नेक्स्ट हरियाणा मेडिकल काउंसिल का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है डॉक्टर आर के अनेजा को, ऑप्शन ए इसका आंसर है। नेक्स्ट हरियाणा में कितने नए सैनिक स्कूल खोले जाएंगे? तो अभी जो है सौ नए सैनिक स्कूल खोले जाने का प्रस्ताव जो रखा गया है, तो ऑप्शन डी आंसर है। नेक्स्ट कौन सा गांव हरियाणा का पहला ऑक्सीजन जोन विलेज बना है? तो ये है दोस्तों हिसार जिले का गांव तलवंडी राणा, तो ऑप्शन बी आंसर है इसका। नेक्स्ट हरियाणा के कितने जिलों को टीबी कम करने में योगदान के लिए ब्रॉन्ज मेडल के लिए चुना गया है? तो ये चुना गया है छः जिलों को, ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो ये छः जिले हैं झज्जर, पलवल, सोनीपत, जींद, भिवानी और फतेहाबाद। तो केंद्र सरकार ने जो है 2025 तक देश से टीबी को ख़त्म करने का लक्ष्य रखा है और सरकार जो है टीबी के मरीज़ को हर महीने पाँच हज़ार रुपये देती है ताकि वह पौष्टिक आहार ले सकें। तो अगर आपके आसपास भी दोस्तों कोई भी टीबी का दोस्त जो है किसी को टीबी हो आसपास में, तो उनको जो है आप ये सलाह दे सकते हैं कि वो इसका इलाज करवा लें। इसका इलाज बिल्कुल आसान है और सरकार की तरफ से जो है उस मरीज़ को पाँच सौ रुपये भी हर महीने दिए जाएंगे जब तक उसका इलाज चलता है। नेक्स्ट हरियाणा में नेशनल ई विधान एप्लीकेशन यानी कि नेवा प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया है हरियाणा के विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट हरियाणा के नेशनल यूथ अवार्डी युवाओं को किस विभाग में नौकरी देने की घोषणा की गई है? तो ये है खेल विभाग के अंदर, ऑप्शन बी इसका आंसर है। नेक्स्ट गुरुग्राम जिले के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर किन्हें नियुक्त किया गया है? तो ये है दो बहनें तनिष्का कोटिया और रिद्धिका कोटिया, तो ऑप्शन ए इसका आंसर है। नेक्स्ट हरियाणा के मुख्यमंत्री ने किस गांव में जल बांध सुरक्षा परियोजना का उद्घाटन किया है? तो ये किया है नूंह जिला के फिरोजपुर झिरका उपमंडल के गांव पाठखोरी में, तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। नेक्स्ट गुरुग्राम की पहली महिला पुलिस आयुक्त कौन बनी है? तो ये बनी है हरियाणा कैडर की उन्नीस सौ चौरानवे बैच की आईपीएस अधिकारी कला रामचंद्रन, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। तो दोस्तों 2006 में गुरुग्राम पुलिस कमिश्नरेट का गठन किया गया था और कला रामचंद्रन जो है वो गुरुग्राम की पहली महिला पुलिस आयुक्त बनी है। नेक्स्ट हरियाणा में वर्ष 2022-23 के लिए कितने सोलर ट्यूबवेल कनेक्शन देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो ये है पचास हज़ार, तो ऑप्शन बी इसका आंसर है, सॉरी डी आंसर है इसका पचास हज़ार। और वर्ष 2021-22 के लिए जो है बाईस हज़ार सोलर ट्यूबवेल कनेक्शन देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था और अब बाईस तेईस के लिए पचास हज़ार का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट हरियाणा के किस जिले में स्थित अरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय साइट घोषित किया गया है? तो ये है गुरुग्राम, ऑप्शन सी इसका आंसर है।
नेक्स्ट है सीनियर नेशनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2021-22 में किस राज्य ने पुरुष खिताब जीता है? तो इसमें हरियाणा ने जो है पुरुष खिताब जीता है, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो हरियाणा ने भारतीय रेलवे को तीन जीरो से हराकर यह खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट, किस राज्य सरकार द्वारा हाल ही में गैर कानूनी धर्मांतरण रोकथाम विधेयक 2022 को मंजूरी दी गई है? तो ये दोस्तों दी गई है हरियाणा के द्वारा ही, तो ऑप्शन बी इसका आंसर है। तो हरियाणा में गैरकानूनी तरीके से या जबरन धर्म परिवर्तन पर रोक लगाने के लिए जो है गैरकानूनी धर्मांतरण निषेध बिल 2022 को मंजूरी दी गई है। तो इस विधेयक में धर्म परिवर्तन पर रोक लगाने का प्रस्ताव है, जो कि जिसके अंदर जो है गलत बयानी, बल, अनुचित प्रभाव, ज़बरदस्ती, प्रलोभन या किसी कपटपूर्ण तरीके से या शादी द्वारा या शादी के लिए प्रभावित करता है तो जो इसे अपराध बना दिया गया है। यानी इसके अंदर जो है आप कोई धर्म परिवर्तन करवाते हुए गैरकानूनी तरीके से तो उसको अपराध बनाया गया है। नेक्स्ट, हरियाणा के किस शहर में अष्ट धातु से निर्मित भगवान परशुराम की 22 फुट ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी? तो ये की जाएगी सोनीपत जिले के गोहाना में, ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट, कृषि विश्वविद्यालयों में किस संस्थान को पांचवीं बार देश में पहली रैंक मिली है? तो ये मिली है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल को, तो ऑप्शन ए इसका आंसर है। नेक्स्ट, हरियाणा के किस जिले में एलिवेटेड रेलवे ट्रैक बनाया जा रहा है? तो दोस्तों ये बनाया जा रहा है कुरुक्षेत्र में, जो कि 2023 तक कंप्लीट हो जाएगा। तो इस ड्रीम प्रोजेक्ट के तहत जो छः किलोमीटर तक ट्रेन एलिवेटेड रेल ट्रैक पर चलेगी। नेक्स्ट, अंडर उन्नीस क्रिकेट वर्ल्ड कप विजेता टीम में हरियाणा के कितने खिलाड़ी खेले हैं? तो इसमें जो है तीन खिलाड़ी जो खेले हैं, जो कि इसमें हरियाणा में रह रहे हैं। ये है इसमें तेज गेंदबाज हैं गर्व सांगवान जो कि भिवानी से हैं, निशांत सिंह जो कि रोहतक से हैं और दिनेश बाना हिसार से। तो दोस्तों भारतीय अंडर उन्नीस क्रिकेट टीम ने इंग्लैंड को फाइनल में हराकर अंडर उन्नीस world cup cricket championship trophy को पांचवीं बार अपने नाम किया है। तो इसमें दोस्तों यश ढुल भी थे जो टीम के कप्तान थे। तो उनका परिवार जो है पहले रोहतक के भगवतीपुर में रहता था, जो कि अब यहाँ से दिल्ली के जनकपुरी में शिफ्ट हो गया है। नेक्स्ट, हरियाणा सरकार ने वर्ष 2022 को किस वर्ष के रूप में मनाने का संकल्प लिया है? तो ये है सुशासन अंत्योदय उत्थान वर्ष के रूप में, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट, हरियाणा के कितने सरकारी स्कूलों में साइंस लैब बनाई जाएगी? तो ये बनाई जाएगी चम्मन सरकारी स्कूलों में, ऑप्शन डी इसका आंसर है। और इन्हें जो है हरियाणा स्कूल शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा बनाया जाएगा। नेक्स्ट, हरियाणा में कितने जिलों में हाई सिक्योरिटी जेल बनाई जाएगी? तो ये बनाई जाएगी तीन जिलों में। ये तीन जिले हैं रोहतक, अम्बाड़ा और हिसार। नेक्स्ट, हरियाणा में जल जीवन मिशन को कब तक शत प्रतिशत पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है? तो ये रखा गया है 2022 के अंत तक, तो ऑप्शन ए इसका आंसर है।
नेक्स्ट, हरियाणा के किस जिले में उत्तर भारत का सबसे बड़ा दिव्यांग पुनर्वास केंद्र बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा करनाल के अंदर, ऑप्शन डी इसका आंसर है। तो करनाल दिव्यांग पुनर्वास केंद्र जो लगभग 300 करोड़ रुपए से 15 एकड़ में बनाया जाएगा, जहां पर लगभग 1000 दिव्यांगों के पुनर्वास की व्यवस्था की जाएगी। Next, doctor B R Ambedkar आवास नवीनीकरण योजना के तहत घर की मरम्मत के लिए सरकार कितनी वित्तीय सहायता देती है? तो ये देती है अस्सी हज़ार रुपये, ऑप्शन डी इसका आंसर है। पहले ये पचास हज़ार थी, अब इसको बढ़ाकर अस्सी हज़ार रुपये कर दिया है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 2022 का आयोजन कब से कब तक किया गया? तो ये किया गया है तीन से लेकर पाँच फरवरी 2022 तक पेहवा में किया गया था। तो ऑप्शन ए इसका आंसर है, तीन से पाँच फरवरी 2022। नेक्स्ट, किस हरियाणवी खिलाड़ी को Laureus World Breakthrough of the Year award 2022 के लिए नामित किया गया है? तो ये किया गया है नीरज चोपड़ा को, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो दोस्तों नीरज चोपड़ा को आपको पता ही होगा, इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था और ये पानीपत के खंदरा गांव के रहने वाले हैं। नेक्स्ट, the Haryana GST कोष पोर्टल का शुभारंभ किसने किया? तो इसका किया है हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने, ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट, हरियाणा के कितने स्थल राष्ट्रीय रामसर साइट में शामिल हैं? तो ये है दोस्तों दो, और ये दो हैं सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान गुरुग्राम और दूसरा है भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य झज्जर। तो इनको जो है रामसर साइट के रूप में चुना गया है। रामसर साइट यानी कि अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि। नेक्स्ट, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में स्थित है? तो सुल्तानपुर जो है ये गुरुग्राम में है, ऑप्शन ए इसका आंसर है। और इसको सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान को दो अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर को वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया था और पाँच जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा इसे दिया गया था। नेक्स्ट, भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? तो ये है दोस्तों झज्जर जिले में, जो कि एक मीठे पानी की झील है और ये हरियाणा की सबसे बड़ी झील जो है सबसे बड़ी झील है। तो यह झज्जर शहर से लगभग पंद्रह किलोमीटर दूर है और यह एक हज़ार एकड़ से कुछ अधिक के क्षेत्र में फैला हुआ है। नेक्स्ट, कौन सा शहर हरियाणा ऐसा पहला शहर है जहां पर ड्रोन के जरिए मैपिंग का कार्य किया जाएगा? तो ये किया जाएगा कुरुक्षेत्र जिले के थानेसर में, तो ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में लगभग 560 करोड़ रुपए से मेडिकल कॉलेज बनाया जा रहा है? तो दोस्तों ये बनाया जा रहा है जींद जिले में, जो कि लगभग 24 एकड़ में बनाया जा रहा है और यह मेडिकल कॉलेज जो जींद की सबसे बड़ी परियोजना है जो 2023 के अंत तक बनकर तैयार होने की उम्मीद है। नेक्स्ट, किसे भारत की पहली OECM साइट घोषित किया गया है? तो ये किया गया है अरावली जैव विविधता पार्क को, ऑप्शन ए इसका आंसर है। तो अरावली जैव विविधता पार्क जो है लगभग 390 एकड़ में फैला हुआ है।
नेक्स्ट हरियाणा के कैथल शहर से किस शहर तक एक्सप्रेस वे बनाया जा रहा है? तो ये है नारनौल तक। तो कैथल चंडीगढ़ मार्ग पर गांव इस्माइलाबाद के पास से शुरू होकर नारनौल तक एक्सप्रेस वे बनाया जा रहा है, जो बाद में दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे से मिलाने की योजना है। नेक्स्ट हरियाणा में कितने ड्रोन ट्रेनिंग और डेवलपमेंट सेंटर खोले जाने का निर्णय लिया गया है? तो ये है पाँच, ऑप्शन बी आंसर है। नेक्स्ट हरियाणा सरकार क्लस्टर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए सिडबी से कितने करोड़ रुपए ऋण लेगी? तो ये है 523 करोड़ रुपए, ऑप्शन डी आंसर है। तो इस ऋण का उपयोग जो है पद्मा स्कीम और अन्य क्लस्टर डेवलपमेंट स्कीमों में किया जाएगा। नेक्स्ट हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी में हल्दी लैब बनाई जाएगी? तो ये है चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार में, ऑप्शन सी इसका आंसर है। नेक्स्ट दो फरवरी 2022 को एच ए यू हिसार ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय यानी कि एच ए यू ने दो फरवरी 2022 को अपना तिरपनवां जो है स्थापना दिवस मनाया है। नेक्स्ट हरियाणा में ऋषिकुलम विद्यापीठ की स्थापना कहाँ की गई है? तो ये की गई है सरस्वती नदी के किनारे स्थित आदि बद्री में। तो ऑप्शन बी इसका आंसर है आदि बद्री। तो यह इसमें जो है संस्कृत के विद्वान तैयार किए जाएंगे और यह प्रदेश की पहली विद्यापीठ है। नेक्स्ट है कल्पना चावला की पुण्यतिथि कब मनाई जाती है? तो ये एक फरवरी को मनाई जाती है। तो दोस्तों हर साल जो एक फरवरी को भारतीय मूल की अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला की पुण्यतिथि मनाई जाती है। तो अंतरिक्ष में जाने वाली पहली जो भारतीय मूल की पहली महिला थी कल्पना चावला, जिनका जन्म 17 मार्च उन्नीस सौ बासठ को हरियाणा के करनाल में हुआ था। और अंतरिक्ष शटल मिशन के दौरान जो है दुर्घटना के कारण 1 फरवरी 2003 को कल्पना चावला की मृत्यु आकस्मिक रूप से हो गई थी। नेक्स्ट है हरियाणा की कितनी आर्द्रभूमि को रामसर सूची में जो है शामिल किया गया है? तो ये है दो, जो कि आपको बताई थी, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान गुरुग्राम और भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य झज्जर। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि आपके दोस्तों को भी इसका लाभ मिल सके। और अगर आप इसी तरह के लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे YouTube channel Sandeep Dhayal education को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।